नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बार-बार आँखों को मसलने के नुकसान क्या-क्या होते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आँखों में खुजली आज के समय में एक आम समस्या हो गई है, लेकिन कई मामलों में ये समस्या काफ़ी परेशान कर सकती है। कई लोग अक्सर इस समस्या को आम समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से यह एक गंभीर बीमारी के रूप में ले सकती है। वैसे तो आँखों में खुजली होने के कई कारण हो सकते हैं, जिसमें एलर्जी और प्रदूषण भी शामिल है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आँखों में बार-बार खुजली करने से आपको क्या परेशानी हो सकती है और खुजली होने के क्या कारण होते हैं। जो लोग घंटों लैपटॉप या कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठकर काम करते हैं, उन्हें आँखों की कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसकी वजह से उन्हें बार-बार आँखों में खुजली होती है। इससे उन्हें आँखों से संबंधित कई तरह की गंभीर बीमारियाँ हो सकती है। आँखों को बार-बार मसलना मुसीबत बन सकता है, इसलिए कोशिश करें कि आप बार-बार आँखों को न मसलें। काफ़ी देर तक काम करने के बाद आँखों में थकावट महसूस होती है तो आप उससे राहत पाने के लिए अपनी आँखों को काफ़ी अच्छे से मसलते हैं। दरअसल जब हम अपनी आँखों को मसलते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा महसूस होता है और आँखों की थकावट भी मिनटों में दूर हो जाती है। लेकिन ज़्यादा देर तक और लगातार आँखों को मसलना खतरनाक साबित हो सकता है। इससे आँखों में संक्रमण फैलने का खतरा बढ़ जाता है। बार-बार आँखों को मसलने से आँखों में मौजूद कॉर्निया कमज़ोर होने लगता है। यह हमारी आँखों को नुकसान पहुँचा सकता है, जिससे केराटोकोनस भी कहा जाता है। कॉर्निया में मौजूद टिश्यू बार-बार आँखों को मसलने से कमज़ोर होने लगते हैं। ऐसा करने से आँखों की रोशनी भी जा सकती है। इसके लिए आपको पानी से अपनी आँखों को धोना चाहिए। जब आप बहुत थक जाते हैं या फिर जब कोई कण आपकी आँखों में चला जाता है, तब आँखों में अचानक से खुजली होने लगती है। जब आप बार-बार खुजली करते हैं तो इससे आपकी आँखें लाल हो जाती है। इसके साथ ही आँखों की कॉर्निया भी खींचने लगती है। इसके लिए आप आई ड्रॉप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपको बार-बार आँखें मसलने की आदत है तो इस बारे में डॉक्टर से संपर्क करें, नहीं तो ये आपके लिए एक गंभीर बीमारी बन सकती है। आँखों को ठंडे पानी से धो लें या आई ड्रॉप का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। ये आपकी आँखों को काफ़ी हद तक राहत दे सकते हैं। हालाँकि डॉक्टर से पूछे बिना किसी दवाई या आई ड्रॉप का इस्तेमाल न करें। क्या आप जानते हैं कि आँखों में संक्रमण किस तरह फैलता है? जब आप अपने हाथों से बार-बार आँखों को मसलने या खुजली करते हैं तो इससे आपकी आँखों में कई प्रकार के बैक्टीरिया भी चले जाते हैं। ऐसा करने के दौरान हथेली पर मौजूद बैक्टीरिया और गंदगी आपकी आँखों में आसानी से पहुँच जाती है, जिसकी वजह से आपकी आँखें लाल होने लगती है या फिर उसमें संक्रमण फैल जाता है। इसलिए आप कोशिश करें कि आँखों को मसलते समय टिश्यू पेपर या साफ कपड़े का इस्तेमाल किया जाए। आप आँखों में जलन होने पर उसे ठंडे पानी से धो सकते हैं। अगर आपकी आँखों में अधिक मात्रा में जलन हो रही है तो आप ठंडे पानी से अपनी आँखों को साफ़ करें। यह एक बहुत ही अच्छा तरीका है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि आंखों को किस तरह से साफ रखें। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।